तो कोरोना की तीसरी लहर अब दस्तक देने लगी है। जबलपुर की अगर बात करें तो कोरोना के मामले दोबारा सामने आने लगे हैं। जबलपुर में कोरोना के सबसे ज्यादा मामले सामने आए हैं, जहां आपको बता दें निरीक्षण करने के लिए नेशनल हेल्थ मिशन, AIIMS Bhopal और डॉक्टरों की टीम को भेजा गया है। स्वास्थ्य अधिकारियों का कहना है कि ये टीम कोरोना की जांच का निरीक्षण करेंगी और पूरी रिपोर्ट तैयार कर राज्य सरकार को भेजेंगी। पिछले 10 दिनों में ही 80 से ज्यादा मरीज सामने आ चुके हैं और करीब 63 जो मरीज हैं उनका इलाज चल रहा है। तो जबलपुर से ये खबर हम आपको बता रहे हैं, जहां पर कोरोना फैलता जा रहा है और कोरोना की ये जो तीसरी लहर है अब दस्तक देने लगी है।
संक्रमण है और बुखार के साथ ही लोग आ रहे हैं अस्पतालों में भी और डॉक्टर्स के पास भी। इसमें बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके डेंगू टेस्ट नेगेटिव आ रहे हैं लेकिन वो बुखार है, तो निश्चित तौर पे इसको डॉक्टर से मान रहे हैं कि एक तरह का वायरल फीवर है। या कुछ डॉक्टर से मेरी भी चर्चा हुई तो उनका ये कहना था कि ऐसा कुछ भी संभव है कि डेंगू का कोई एक स्ट्रेन दूसरा तो नहीं है जिसके कारण टेस्ट नेगेटिव आ रहा है लेकिन लक्षण उसी तरह के दिखाई दे रहे हैं, प्लेटलेट काउंट सभी का कम हो रहा है। ये डेंगू का मुख्य लक्षण होता है, लेकिन कई लोगों के डेंगू टेस्ट नेगेटिव भी आ रहे हैं उसमें और उनकी प्लेटलेट कम हो रही है। तो निश्चित तौर पर ऐसा कहा जा सकता है कि एक दूसरे तरह का कोई वायरल फीवर संभव है।
तो वहीं जबलपुर में जहां एक तरफ कोरोना पैर पसार रहा है, वहां डेंगू भी सर उठा रहा है, जिसकी रोकथाम के लिए अब एक अजीबोगरीब फरमान सामने आया है। नगर निगम कमिश्नर का ये फरमान है और इसके साथ ही फरमान ये जारी हुआ है कि कूलर्स एक महीने के लिए नहीं उपयोग किए जाएंगे और इस पर प्रतिबंध लगाया गया है। कई स्थानों पर सर्वे के दौरान कूलर के पानी में लार्वा मिला है। सावधानी बरतने के लिए ही लोगों को कूलर उपयोग नहीं करने के निर्देश दिए गए हैं। डेंगू के बढ़ते मामलों को देखते हुए ये फैसला लिया गया है। तो आपको बता दें नगर निगम कमिश्नर जबलपुर का ये अजीबोगरीब फरमान सामने आया है और एक महीने के लिए कूलर्स का इस्तेमाल ना करने की बात कही गई है। तो एक तरफ कोरोना जहां जबलपुर में फैल रहा है, वहीं डेंगू भी अपना सर उठा रहा है। तो इसके चलते कि ये बीमारी अपने पैर न पसारे, नगर निगम कमिश्नर का ये फरमान सामने आया है कि एक महीने के लिए कम से कम कूलर का इस्तेमाल जनता ना करे।